अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Samra Mustaqeem. कैसे हैं आप सब? आज हम अपने किचन में बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी बनाने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले व्यूअर्स, ये मैंने डार्क चॉकलेट ली है। आप चाहें तो मिल्क चॉकलेट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन डार्क चॉकलेट से ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आएगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन फोर्थ कप कुकिंग ऑयल। ये कुकिंग ऑयल मैं यूज़ कर रही हूँ इसको मेल्ट करने के लिए, क्योंकि डार्क चॉकलेट अकेले मेल्ट नहीं होती, ये बार बार चिपकेगी, आपको इरिटेशन होगी। इस वजह से आपने इसमें बटर ऐड करना है या फिर कुकिंग ऑयल ऐड करना है ताकि ईजिली मेल्ट हो सके और बिल्कुल भी पैन वगैरह से नहीं चिपके। अब मैं इसको मुस्तकिल स्टिर करती रहूँगी, यानी कि चलाती रहूँगी ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए और ये पैन से चिपके नहीं, क्योंकि डार्क चॉकलेट होती है या फिर मिल्क चॉकलेट होती है, अगर आप इसको अकेले मेल्ट करेंगे तो ये चिपक जाती है। इस वजह से हम इसको मुस्तकिल स्टिर करते जाएंगे ताकि हमारी चॉकलेट जले भी नहीं और इजीली मेल्ट भी हो जाए। ये देखिए, ये मेल्ट होना स्टार्ट हो चुकी है, बस थोड़ी सी ही रह गई है। ये देखें, हमारी चॉकलेट मेल्ट हो चुकी है। अब हम इस गरम गरम चॉकलेट को रूम टेम्परेचर में लाके फिर हम इस मिक्सी जार में ऐड करेंगे। डायरेक्ट गरम ऐड नहीं कीजिएगा, ठंडी होनी चाहिए, यानी कि रूम टेम्परेचर में होनी चाहिए। ये देखिए, मैंने इस मिक्सी जार में ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी अंडे। अंडे ज़रूरी नहीं कि रूम टेम्परेचर में होने चाहिए, अंडे बासी नहीं होने चाहिए, यानी कि फ्रिज में रखे हुए इसको काफ़ी दिन नहीं होने चाहिए। इस तरह के अंडे आप नहीं यूज़ कीजिएगा इस केक के लिए। मैं इसमें तकरीबन टू एग्स ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास एग्स नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन एग से थोड़ा अच्छा फ्लेवर आता है, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी ब्राउन शुगर। ये हाफ कप ब्राउन शुगर है। ये देखें, आप चाहें तो नॉर्मल शुगर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं इसको स्पून से मेजरमेंट करूं तो ये थ्री टेबल स्पून है फुल भर के। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो ज़्यादा ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि मेरी अम्मी को शुगर है, इस वजह से मैं थोड़ा कम मीठा रखती हूँ। अब मैं इसको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेना है इसको। ये देखें, ये ब्लेंड हो चुका है। अब मैं इसको डिश आउट कर लूँगी, एक डिश में निकाल लूँगी। ये देखें, सारा मैंने निकाल लिया है इस डिश में। अब मैं इसमें ऐड करूँगी व्यूअर्स वनीला एसेंस, जो कि आपको किसी भी स्टोर से इजीली मिल जाएगा। ये अंडों की स्मेल के लिए होता है और किसी भी बेकरी आइटम की स्मेल को इन्हेंस करने के लिए भी होता है। ये इसमें मैं ऐड कर दूंगी। मैं सिर्फ वन टीस्पून यूज़ कर रही हूँ।
ये इसमें मैं ऐड कर दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो घर में तो डाल दीजिएगा, वरना आपको मार्केट से लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब मैं इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए मैंने बिल्कुल अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लिया है। अब हम अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे, जिसके लिए हम स्ट्रेनर यूज़ करेंगे। ये मेरे पास एक कप मैदा है, इसमें मैं one fourth cup cocoa powder add करूँगी, यानी कि थ्री टेबल स्पून। अब मैं इसको स्ट्रेन कर लूँगी। इसको स्ट्रेन करना लाजमी होता है, अगर हम इसको स्ट्रेन नहीं करेंगे तो इसमें हवा नहीं आएगी, जिसकी वजह से आपका केक राइस नहीं होगा। ये देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से इसको स्ट्रेन कर लेना है। अब मैं इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। और ये देखिए मैं इसको अच्छे तरीके से बिल्कुल मिक्स कर लूँगी। और सबसे ज़रूरी और अहम बात ये है कि इसको एक ही साइड पे फोल्ड करना है। अगर आप लेफ़्ट हैंड साइड पे फोल्ड कर रहे हैं तो लेफ़्ट हैंड साइड पे फोल्ड कीजिएगा, अगर राइट हैंड साइड पे फोल्ड कर रहे हैं तो राइट हैंड साइड पे फोल्ड कीजिएगा। इससे भी इसमें एयर आती है, हवा आती है। इससे हमारा केक, इससे हमारा ब्राउनी केक बहुत ज़्यादा मॉइस्ट बनता है, सॉफ्ट बनता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन टेबल स्पून बेकिंग पाउडर। ये बेकिंग पाउडर है, बेकिंग सोडा नहीं है। ब्राउनीज़ में बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा ऐड नहीं करते हैं, लेकिन मैं ऐड करती हूँ क्योंकि मुझे बिल्कुल पिचकी हुई छोटी सी ब्राउनीज़ अच्छी नहीं लगती, इस वजह से मैं ऐड करती हूँ। ये देखिए मैं इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन टेबल स्पून पानी। ये टोटल टू टेबल स्पून है। पहले थोड़ा सा मिक्स करेंगे, फिर दूसरा टेबल स्पून ऐड करेंगे। ये देखें ये दूसरा टेबल स्पून मैंने ऐड कर दिया। इस fudgy brownies में दूध यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि अगर हम दूध यूज़ करेंगे तो सॉफ्ट हो जाएंगी, फजी नहीं कहलाएंगी, इस वजह से इसमें दूध यूज़ नहीं करते हैं। इसका पेस्ट बहुत ही ज़्यादा थिक होता है, तो आपने बिल्कुल भी घबराना नहीं है। और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा थिक है। जिस कंटेनर में आप निकालेंगे व्यूअर्स, इसको अच्छी तरीके से ग्रीस कर लीजिएगा कुकिंग ऑयल से, या फिर आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं। ग्रीजिंग डन होने के बाद व्यूअर्स, अब मैं इसमें बेकिंग पेपर ऐड करूँगी। बेकिंग पेपर अगर आपके पास नहीं है तो आप मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। मैदा डस्ट कर लीजिएगा, बिल्कुल अच्छी तरीके से स्प्रेड कर लीजिएगा। ये देखें मैंने बेकिंग पेपर ऐड कर लिया है और इसको भी अच्छी तरीके से मैं ऑयल से ग्रीस कर लूँगी। अगर आप बटर यूज़ करेंगे तो सुबहान अल्लाह। अब मैं इसमें अपना बैटर ऐड करूँगी। ये देख सकते हैं आप कितना ज़्यादा थिक है, इतनी ही थिक कंसिस्टेंसी होनी चाहिए आपकी भी। ये देखिए कितनी ज़्यादा थिक कंसिस्टेंसी है इसकी। ऐड करते में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, लेकिन आपने बिल्कुल भी घबराना नहीं है। इसको ऐड करने के बाद आपने टैप टैप करके इस तरीके से इसको स्प्रेड कर देना है चारों साइडों में, ताकि इसकी अच्छी तरीके से शेप बन जाए जब ये बेक होने के लिए जाए। ये देखें इसको साइडों से भी इस तरीके से स्प्रेड कीजिएगा ताकि ये पूरे कॉर्नर्स को फिल कर ले। ये देखिए ये चारों साइड से फिल हो चुका है। अब मैं इसमें एक्स्ट्रा टेस्ट के लिए व्यूअर्स चॉकलेट ऐड कर रही हूँ। ये भी डार्क चॉकलेट ही है, अगर आपके पास है तो डाल दीजिएगा और ना रहने दीजिएगा, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। और इस तरीके से मैं स्पून से प्रेस कर दूंगी ताकि चॉकलेट अंदर तक जाए। ये देखिए, अब व्यूअर्स मैं इसको बेक करने के लिए रख दूंगी पतीले में। व्यूअर्स मैंने पतीले को 10 मिनट पहले प्री हीट करने के लिए रख दिया था। अब ये गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें अपना बैटर ऐड करूँगी। ये देखिए, और इसको बिल्कुल लो फ्लेम में बेक करूँगी तकरीबन 40 मिनट के लिए। 40 मिनट के बाद व्यूअर्स ये देखिए हमारा fudgy brownie cake कितने अच्छे तरीके से बेक हुआ है। अब मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ ये अंदर तक से बेक हुआ है कि नहीं। ये मेरे पास स्टिक है व्यूअर्स, मैंने पहले भी चेक किया था, इस वजह से इसके ऊपर निशान रह गया। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से बेक हुआ है। अब मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। ये देखिए व्यूअर्स, रूम टेम्परेचर में आने के बाद हमारा fudgy brownie cake, मैं इसको डिश आउट कर रही हूँ। पहले मैं इस तरीके से मैंने फ्लिप कर लिया है। अब मैं इसका बेकिंग पेपर उतार रही हूँ। आपने फाइनल लुक को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। ये देखिए, मैं आपको अब करीब से दिखाती हूँ ये कितना टेस्टी है, यमी है, डिलीशियस है। और ये केक मैंने अपनी अम्मी की फरमाइश पे बनाया है, क्योंकि अम्मी की बहुत ज़्यादा फरमाइश थी कि समरा फजी वाला केक बनाओ, समरा फजी वाला केक बनाओ। तो अम्मी के लिए मैंने आज ये केक बनाया है। अब अम्मी कर करके बताएंगी कि हमारा fudgy brownie cake कैसा बना है। अम्मी काटिए आप। अब अम्मी खाएंगी, वेट कीजिएगा अम्मी के रिस्पॉन्स का। अम्मी कैसा बना है बताओ। सॉरी मैं जूम करने लग गई थी। अम्मी आप जल्दी से चख के बताइए कैसा बना है।
बेटा बहुत ज़बरदस्त बना है और मज़ा आ गया है। जो भी इस तरह केक बनाएगा ना वो खुश हो जाएगा।
Thank you अम्मी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।